प्रिय विद्यार्थियों, ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। आज हम बीए फाइनल ईयर पेपर फर्स्ट के अंतर्गत प्लासी के युद्ध के बारे में अध्ययन करेंगे। मैं डॉक्टर चंदन प्रकाश, सहायक आचार्य, इतिहास विभाग, वीर वीरमदेव राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय में आपका स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया। इसके प्रमुख कारण निम्नलिखित थे। नंबर एक है संधि की शर्तों को पूरा न करना। परिस्थितियों से विवश होकर दोनों पक्षों ने संधि तो कर ली, परंतु शर्तों का पालन करने में किसी ने भी रुचि नहीं ली। सिराजुद्दौला को मुआवजा देने का वचन दिया था, परंतु उसने किसी प्रकार का मुआवजा नहीं दिया। रैमजे म्योर का कथन है कि नवाब संधि की शर्तों को पूरा करने के लिए तैयार न था, इस कारण युद्ध आवश्यक बन गया। इसी कारण का आरोप, इसी प्रकार का आरोप कंपनी पर भी लगाया जा सकता है, क्योंकि कंपनी ने नवाब से पहले युद्ध की तैयारी शुरू कर दी थी। अंग्रेज़ों का मानना था कि जब तक सिराजुद्दौला नवाब बना रहेगा, कंपनी के हितों को खतरा बना रहेगा। नंबर दो है अंग्रेज़ों द्वारा नवाब पर दोष लगाना। अंग्रेज़ लेखकों का मत है कि सिराजुद्दौला ने अपने कुछ निजी पत्रों में अंग्रेज़ों के शत्रुओं से मित्रता न रखने का आश्वासन दिया था। कंपनी ने इस प्रकार के आश्वासनों को भी संधि का एक अंश समझ लिया, जबकि सच्चाई यह थी कि संधि के समय ही नवाब ने इस प्रकार की शर्त को मानने से इनकार कर दिया था। संयोगवश इन्हीं दिनों बंगाल के फ्रांसीसियों ने नवाब के साथ संबंध बढ़ाने का प्रयास किया, जिससे क्लाइव को यह भय लगा कि कहीं अपमानित नवाब फ्रांसीसियों से मिलकर अंग्रेज़ों से अपना प्रतिरोध लेने की कोशिश न करे। इसलिए क्लाइव ने फ्रांसीसियों की बस्ती चंद्रनगर पर आक्रमण करने के लिए नवाब से अनुमति मांगी। नवाब फ्रांसीसियों को अपना शत्रु बनाना नहीं चाहता था, अतः उसने अंग्रेज़ों को गोलमाल जवाब भिजवा दिया। क्लाइव ने 14 मार्च सत्रह सौ सत्तावन को चंद्रनगर पर अचानक आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। अंग्रेज़ों ने नवाब पर अलीनगर की शर्तों को तोड़ने का दोष भी लगा दिया, जिसे नवाब ने स्वीकार नहीं किया। नवाब का कहना था कि बंगाल के फ्रांसीसियों ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध कोई कार्य नहीं किया, तब भला उन्हें शत्रु कैसे माना जाए, परंतु अंग्रेज़ अपनी बात पर डटे रहे। तीन है नवाब के विरुद्ध षड्यंत्र। बहुत से विद्वानों का मानना है कि नवाब सिराजुद्दौला के विरुद्ध कुछ प्रभावशाली मुस्लिम सरदार और धनवान हिंदू कुचक्र रचने में लगे हुए थे और जब उन्होंने अंग्रेज़ों से इसमें सहयोग मांगा तो उन्होंने तत्काल स्वीकृति दे दी। मुस्लिम सरदारों में मीर जाफ़र, मिर्ज़ा अमीर बेग और हुसैन खां प्रमुख थे, जो किसी न किसी रूप में नवाब द्वारा बेइज्जत किए जा चुके थे।
हिंदू लोग सिराजुद्दौला की कट्टर धार्मिक नीति के कारण विरोधी बने हुए थे। जगत सेठ बंधुओं मेहताब राय और स्वरूप चंद्र को भी नवाब ने अपमानित किया था। नदिया का शक्तिशाली जमींदार महाराजा कृष्णचंद्र भी नवाब की हिंदू विरोधी नीति से असंतुष्ट था। इसके अलावा प्रमुख हिंदू व्यापारी थे जिनका अंग्रेज़ व्यापारियों के साथ घनिष्ठ संबंध था और दोनों के हित एक समान थे। परंतु उपलब्ध साक्ष्यों से मालूम होता है कि इस षड्यंत्र के निर्माण में अंग्रेज़ों ने पहल की थी। अलीनगर की संधि के बाद से ही मद्रास के अधिकारी अपनी सेना को वापस भिजवाने की मांग करने लगे थे, परंतु क्लाइव का मानना था कि अभी बंगाल में काम पूरा नहीं हुआ है। अतः उसने मद्रास की सेलेक्टिव कमेटी को संपूर्ण स्थिति समझाने के लिए मार्ग निर्देश की प्रार्थना की। क्लाइव ने उत्तर भेजा कि बंगाल प्रांत में ऐसी किसी भी शक्ति से संबंध स्थापित किया जाए तो नवाब जो नवाब से असंतुष्ट हो तथा नवाबी का दावा कर रही हो ताकि सिराजुद्दौला को हमेशा के लिए समाप्त किया जा सके। इससे स्पष्ट है कि नवाब के विरुद्ध षड्यंत्र में अंग्रेज़ों ने पहल की थी। नवाब विरोधी षड्यंत्रकारियों में मीर जाफ़र को नवाब बनाने का निर्णय लिया, जिसे अंग्रेज़ों ने भी स्वीकार कर लिया। अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र से अलग से एक गुप्त समझौता कर लिया, जिसके अंतर्गत नवाब बन जाने के बाद मीर जाफ़र ने कंपनी को व्यापारिक, प्रादेशिक तथा आर्थिक सुविधाओं का आश्वासन दिया। राय दुर्लभ जो मंत्री पद का आश्वासन को मंत्री पद का आश्वासन दिया गया। षड्यंत्र की शर्तें कलकत्ता के एक सिख व्यापारी अमीचंद की मध्यस्थता से तय हुई थी, अतः उसे नवाब के कोष का पाँच प्रतिशत भाग देने का वायदा किया गया। जब सब कुछ तय हो गया तो अमीचंद ने पाँच प्रतिशत के अलावा तीस हज़ार पाउंड की मांग रखी और मांग न माने जाने पर षड्यंत्र का भंडाफोड़ करने की धमकी दी। इस पर क्लाइव ने भी धोखा देने की नीति अपनाई। उसने जो दो संधि पत्र तैयार करवाए, एक सफ़ेद कागज़ पर जो सही था और दूसरा लाल कागज़ पर जो झूठा था, जिसमें अमीचंद को तीस हज़ार पाउंड देने की बात कही थी। वाटसन ने झूठे संधि पत्र पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। तब क्लाइव ने उसके जाली हस्ताक्षर बनाए और अमीचंद को संतुष्ट कर दिया। चूँकि क्लाइव ने कंपनी के हितों की रक्षा के लिए धोखाधड़ी की थी, इसलिए अंग्रेज़ इतिहासकारों ने उसके इस कुकृत्य को भुला दिया। डॉडवेल जैसे विद्वान ने भी क्लाइव के कार्य को उचित ठहराया। अपने विरोधियों के इस षड्यंत्र की सूचना नवाब को युद्ध से पूर्व ही मिल गई थी, किंतु नवाब के षड्यंत्रकारियों के विरुद्ध कोई सख्त कदम नहीं उठाया गया। उसने अपने चारों सेना नायकों मीर जाफ़र, दुर्लभ राय, यार लतीफ़ खां और मीर मुइनुद्दीन खां को बुलवाकर अपने प्रति वफादारी की शपथ लेने को कहा। उनके ऐसा करने मात्र से ही नवाब संतुष्ट हो गया, जबकि वस्तुतः मीर मुइनुद्दीन खां के अलावा तीनों सेनानायक षड्यंत्र में सक्रिय थे। घटनाएँ षड्यंत्र पूरा होते ही क्लाइव ने युद्ध का बहाना ढूंढना आरंभ किया और उसने नवाब को एक पत्र लिखा जिसमें उस पर अलीनगर की संधि को भंग करने का आरोप लगाया। उसका यह आरोप कितना झूठा और निराधार था, इसकी पुष्टि इसी से हो जाती है कि नवाब का उत्तर आने से पहले ही क्लाइव सेना सहित राजधानी की ओर कूच कर देता है। 19 जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेज़ों ने कटवा पर अधिकार कर लिया। इसकी सूचना मिलते ही नवाब भी सेना सहित आगे बढ़ा। दोनों पक्षों की सेनाएँ प्लासी के में आमने सामने आ डटी। नवाब की सेना में लगभग पचास हज़ार सैनिक थे। क्लाइव के पास 800 यूरोपियन तथा 2200 भारतीय सैनिक थे। क्लाइव ने अपना डेरा आम के पेड़ों की कतारों की ओट में लगाया ताकि शत्रु के तोपखाने से राहत मिल सके। नवाब की सेनाएँ देखकर क्लाइव साहस खो बैठा और उसने आक्रमण करने का साहस नहीं किया, परंतु जब षड्यंत्रकारी सेनानायकों ने उससे पुनः विश्वास दिलाया तब तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को क्लाइव ने धावा बोल दिया। नवाब के चारों सेनानायकों में से तीन सेनानायक अपने अपने सैनिक दस्तों के साथ चुपचाप युद्ध का नज़ारा देखते रहे। केवल मीर मोइनुद्दीन खान ने शत्रु का सामना किया। थोड़ी देर बाद ही वह मारा गया। अदूरदर्शी नवाब अपने ही लोगों के विश्वासघात से घबरा गया और 2000 सैनिकों के साथ युद्ध के मैदान से भाग खड़ा हुआ। उसके भागते ही नवाब के षड्यंत्रकारी सेनानायकों ने दोस्तों की को भी लौट जाने के आदेश दे दिए। इस प्रकार बिना किसी विशेष प्रकार के ही क्लाइव ने युद्ध जीत लिया। नवाब जब मुर्शिदाबाद से पटना की ओर भाग रहा था तो उसे बंदी बना लिया गया। 28 जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब घोषित कर दिया। 2 जुलाई को मीर जाफ़र के पुत्र मीरन ने नवाब सिराजुद्दौला की हत्या कर दी। थैंक्स.